हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी मेरे गार्डन में जो बहुत ही खूबसूरत गुलाब खिल रहे हैं, इसके लिए मैं कौन सा fertilizer देती हूँ और कौन सा केयर मैं करती हूँ। हमारा किचन से जो डेली बेसिस पे वेस्ट निकलते हैं तो उसी से ही मैं गुलाब को फर्टिलाइज़ करती हूँ। गुलाब एक हेवी फीडर प्लांट है, इसमें हर टाइम कुछ ना कुछ आपको देना पड़ेगा। यानी मिट्टी में, गुलाब का सॉइल में जब आप अच्छे तरीके से fertilizer यानी खाद डाल के मिट्टी को उपजाऊ करके रखेंगे तो गुलाब बहुत ही खूबसूरती के साथ खिलते ही रहते हैं। गुलाब में मैक्सिमम टू मैक्सिमम ग्रोथ आते ही रहते हैं। साथ में आपको देना ही है अच्छे तरीके से सनलाइट, और जैसे मिट्टी सूख जाए उसके बाद आपको तुरंत डाल देना है पानी। और गुलाब प्लांट के लिए क्लीनिंग बहुत ही ज़रूरी होता है, यानी जो सूखे पत्ता मिट्टी के ऊपर झड़ के गिर जाता है, मिट्टी पे कोई वीड्स निकालते रहते हैं, सबको आपको हटा देना है। प्लांट में भी एक भी सूखे पत्ता होना नहीं चाहिए, जो ब्रांच सूख जाता है वो भी आपको कट करके हटा देना है। तो इस तरीके से गुलाब को अच्छे तरीके से साफ करके रखेंगे, क्लीन करके रखेंगे तो गुलाब काफ़ी टाइम से, काफ़ी सालों से गार्डन में रहता ही रहता है। फंगस गुलाब में बहुत ही कम लगता है, खास करके जब आप पानी का कंट्रोल करेंगे। जब गुलाब का प्लांट सॉइल मीडिया पे लगा हुआ होता है तब सॉइल को बहुत ही अच्छे से आपको मॉइस्ट करके रखना है, पर सॉइल में ज़रा से भी आपको पानी होना नहीं चाहिए। सॉइल में जब भी पानी जम जाता है, पानी अच्छे से ड्रेन नहीं हो पाता है, इसी के कारण में गुलाब खराब होता है। देखिए गार्डन में कितना खूबसूरती के साथ ये ब्लैक rose खिल रहे हैं। तो ये सब बेसिक चीज़ हमको कर लेना है गुलाब का प्लांट के साथ। अब आपको दिखाती हूँ कि कौन सा Homemade fertilizer मैं गुलाब प्लांट में डालती रहती हूँ और मेरा बालकनी गार्डन एकदम से फूलों से भर जाता है। देखिए पहले जो fertilizer का नाम लूँगी, सबसे इम्पोर्टेंट fertilizer है ये बनाना पील। गुलाब के लिए ये बहुत ही अच्छा रहता है और कोई भी फ्लावरिंग प्लांट के लिए बनाना पील तो अच्छा रहता ही है। तो किस तरीके से बनाना पील को आपको इस्तेमाल करना है, देखिए ये जो बनाना पील है ये है कच्चा है, तो ये बनाना पील को आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इस तरीके से छोटा-छोटा टुकड़ा करके शेडी एरिया पे आपको सुखा लेना है और इस तरीके से जब सूख जाए तभी आपको प्लांट में इस्तेमाल करना है। खास करके गुलाब का प्लांट में कोई भी कच्चा, कोई भी रॉ इस चीज़ का इस्तेमाल आपको नहीं करना है, क्योंकि गुलाब को हमेशा हमको फंगस से बचा के रखना है। और साइड पे देखिए ये छोटा-छोटा इलायची का दाना आपको दिख रहा है, ये चाय का पत्ती मैंने लिया है, यूज टी लीव्स। तो इसमें ये जो हमने मसाला वगैरह डालते हैं, कभी अदरक भी डालते हैं, तो ये सब टुकड़ा हमको नहीं रखना है।
एकदम अदरक हो गए, इलायची हो गए, लौंग हो गए, जो भी मसाला हम डालते हैं उसको निकाल के हमको चाय का पत्ती ले लेना है। अगर आप यूज़ करा हुआ टी लीव्स इस्तेमाल करेंगे तो, नहीं तो फ्रेश टी लीव्स भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब देखिए मेरा हर कोई प्लांट देखिए अच्छे से मैंने गुड़ाई करके एक दिन पहले गुड़ाई करके छोड़ रखी थी। और ऐसे गुलाब का प्लांट में आपको हमेशा गुड़ाई का काम करते ही जाना है। हर हफ्ता आप गुड़ाई करेंगे तो और भी बहुत ही बढ़िया रहता है। इस तरीके से देखिए मेरा हर कोई प्लांट गुड़ाई करके मैं रखी हूँ। अब आपको दिखाती हूँ कि fertilizer किस तरीके से आपको दे देना है। ये जो fertilizer मैंने लिया है, बनाना पील को सुखा के लिया है, चाय का पत्ती लिया है और इसके साथ मैंने मिलाई थोड़ा सा हल्दी का पाउडर। तो हल्दी का पाउडर मिलाने से गुलाब का प्लांट में फंगस नहीं लगता है। अब ये जो fertilizer आप देखिए किस तरीके से मैं दे रही हूँ। मैं एक जगह पे मिट्टी पे एक छोटा सा गड्ढा बना लिया है, इसी गड्ढा में मैं डालूंगी इस fertilizer को और इस जगह को मैं मिट्टी से ढक दूंगी। इस तरीके से हमको fertilizer देते जाना है। हर मंथ हमको इस तरीके से fertilizer दे देना है तो प्लांट में ग्रोथ भी नहीं रुकेगा और फूल आना भी ख़त्म नहीं होगा। और गुलाब प्लांट में और एक प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आते हैं कि ब्रांच निकलते हैं पर हर ब्रांच का टिप्स में कलियाँ नहीं बन पाता है, जिसको ब्लाइंड सूट बोलते हैं। तो इसके कारण हुए एक तो fertilizer का कमी हो जाता है जब प्लांट में, और सनलाइट का कमी और पानी का कमी, ये तीनों चीज़ का कमी के कारण में इस तरीके से ब्लाइंड सूट प्लांट में निकाल के आते हैं। इस fertilizer के साथ साथ आप अंडे का छिलका अच्छे से धो के सुखा के चूरन बना के आप मिट्टी पे डालेंगे तो कैल्शियम के लिए भी प्लांट में कोई डेफिशिएंसी नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप गुलाब को केयर करिए, बहुत ही इजी तरीके से मैं केयर आपके साथ शेयर किया है। fertilizer भी मैंने एकदम फ्री का fertilizer आपके साथ शेयर किया है। आशा करती हूँ इस वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। आपका प्लांट में कलियाँ नहीं बन रहे हैं, फूल नहीं खिल रहे हैं और प्लांट में कोई भी ग्रोथ भी नहीं आ रहे हैं, तो ज़रूर इस वीडियो को आप फॉलो करिए, इस fertilizer को प्लांट में इस्तेमाल करिए। आपका प्लांट में कलिया का कोई कमी नहीं होगा, आपका प्लांट बहुत ही खूबसूरती के साथ फूल खिलाते जाएगा। और आज का ये जो fertilizer आपके साथ शेयर किया है, आप साल में कभी भी कोई भी गुलाब का प्लांट में डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा से काम करते रहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ इस winter में आपका बागीचा में गुलाब फूलों से भर जाएगा। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करा करिए। कोई भी क्वेरी है आप ज़रूर मेरे को कमेंट कर सकते हो। और अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much friends, thanks for watching, happy gardening.